नमस्कार साथियों, रीट Pre और Mains दो एग्जाम जिनका आप इंतजार कर रहे हैं। बहुत सारे साथी जो नए नए रीट भर्ती की तैयारी के लिए आए हैं, जिनको अभी पात्रता की आवश्यकता है, और बहुत सारे ऐसे साथी हैं जो जैसे ये रिजल्ट निकला है उसके बाद नई भर्ती की तैयारी यानी रीट Mains मुख्य परीक्षा की तैयारी का इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों आप सभी का सीधा सवाल आज यही बन रहा है, पिछले लगभग एक से डेढ़ महीना हो गया है कि रीट चाहे Pre हो चाहे Mains हो, कब तक कब तक ये भर्तियां हमारे सामने आएगी दोस्तों। तो चलिए, ये वीडियो है छोटा सा, इसको थोड़ा ध्यान से सुन लेना। इसके अंदर कंप्लीट जानकारी, पूरी रणनीति, कैसे आपको तैयारी करनी है, ये कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में दी जा रही है। एक बार सभी साथी जो वीडियो को वीडियो पर आए हैं, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। इसके अलावा जो भी क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, लगभग क्वेश्चनों के मैं उत्तर इस वीडियो में दे रहा हूं, भर्ती को लेकर, भर्ती की तैयारी को लेकर। और इसके अलावा जो भी क्वेश्चन आपके बन रहे हैं वो आप नीचे दिए गए इंस्टाग्राम पर जाकर मेरे को मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले एक क्वेश्चन आप सभी के लिए छोड़ देता हूं यहां पर। क्वेश्चन ये है कि आप, आप रीट पात्रता या मुख्य परीक्षा में से किसकी तैयारी कर रहे हैं? ये इसलिए है, ये क्वेश्चन क्यों है दोस्तों, आप समझ गए होंगे, क्योंकि हमें तैयारी करना शुरू करवानी है यूट्यूब पर। जिस प्रकार हमने लास्ट में चाहे रीट पात्रता हो, रीट मुख्य परीक्षा हो, कंप्लीट तैयारी करवाई थी, उसी प्रकार यहाँ पर फिर से एक बार कंप्लीट तैयारी करवाएंगे। तो उसके लिए यह है कि आप किसकी तैयारी कर रहे हैं, पात्रता की या मुख्य परीक्षा की। इसके अलावा जिन साथियों ने पहले वाली मुख्य परीक्षा दी है रीट वाली, रीट 2023 जो हुई थी पहले, उसकी एग्जाम दिया है जिन्होंने, उनके कितने प्रतिशत बने? तो रीट 2023 में जो हुई थी उसमें आपके कितने परसेंट बने मुख्य परीक्षा में, बताइए। ये चीज़ें आपको कमेंट करके बतानी है। और जो भी साथी हमारे साथ जुड़ रहे हैं सभी साथी कमेंट कर दें दोस्तों, समझ गए। अब चलिए हमारी जो बात है आज उसकी हम बात कर लेते हैं, कंप्लीट उसकी जानकारी ले लेते हैं। दो भर्तियों का है आप इंतजार कर रहे हैं। एक तो अगर मैं बात करता हूं यहां पे रीट की, एक तो है आपकी पात्रता, दूसरी है आपकी मुख्य परीक्षा, मुख्य परीक्षा। अब देखिए यहाँ पे पात्रता की अगर मैं बात करता हूं तो पात्रता की वो साथी इंतजार कर रहे हैं जिन्होंने इस बार बीएड बीएसटीसी किया है, या जो बीएड बीएसटीसी फाइनल ईयर में है, या वो विद्यार्थी जिनके 60 या 55% लास्ट पात्रता में नहीं बने थे। संख्या में बात करूं तो लगभग 6 से 7 लाख ऐसे विद्यार्थी है जो वर्तमान में पात्रता का इंतजार कर रहे हैं दोस्तों। और पिछले 2 महीने से हम ये भी सुन रहे हैं कि अगले 5 दिनों, अगले 10 दिनों, अगले 15 दिनों में पात्रता के लिए नोटिफिकेशन आ रहा है, रीट प्री के लिए नोटिफिकेशन आ रहा है, लेकिन अभी तक नहीं आया दोस्तों। तो देखिए रीट पात्रता के लिए अभी जो सूचना आई है वो यह है कि 20 से लेकर 30 सितंबर के बीच एक खुशखबरी रीट अभ्यर्थियों को मिलने वाली है। यानी कि जो नए रीट अभ्यर्थी बनेंगे, यानी रीट पात्रता की जो तैयारी करेंगे, उनको एक खुशखबरी मिलने वाली है। तो कहने का मतलब क्या आने वाला है, नोटिफिकेशन आने वाला है, विज्ञप्ति आने वाली है नई रीट पात्रता को लेकर 20 से 30 सितंबर। क्योंकि अक्टूबर जब लगेगा वहां पर लगने वाली है आचार संहिता, उसके बाद नई भर्ती नहीं आएगी। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करते हैं ना, तो नई भर्ती नहीं आएगी तो जो बेरोजगार अभ्यर्थी है उनके लिए सितंबर महीना बहुत बड़ा महीना है, इसमें नई भर्तियां हैं, उनकी घोषणा होना क्या है, जरूरी है दोस्तों। और वैसे आज है शिक्षक दिवस, तो शिक्षक दिवस पर ऐसा लग रहा है कि लगभग ये चांस है कि सरकार के द्वारा आज किसी न किसी भर्ती की जरूर घोषणा की जाएगी। अगर आज नहीं की जा-, नहीं की जाती है तो 20 से 30 सितंबर के मध्य जरूर आपको रीट पात्रता का नोटिफिकेशन है वो मिलने वाला है दोस्तों। समझ गए आप यहाँ पे। अब इसके अंदर आपको तैयारी कैसे करनी है उसकी बात हम आगे कर लेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट वीडियो पर इसलिए, इसलिए आए हैं, उनको सिर्फ यही चाहिए कि पात्रता या मुख्य परीक्षा की विज्ञप्ति कब तक आ रही, इतनी उनको जानकारी चाहिए। तो मुख्य परीक्षा की अगर मैं बात करता हूं, मुख्य परीक्षा की देखिए घोषणा होना बाकी है, घोषणा की जाएगी, बड़ी बड़ी घोषणा होगी। पद आपके 20,000 से अधिक मिलेंगे देखने को, लेकिन विज्ञप्ति के इस साल यानी कि चुनाव से पहले कोई चांस नजर नहीं आ रहे। समय भी नहीं बता इतना, और ना अभी तक कोई हमें यह जानकारी मिली है कि कोई फाइल है जो वित्त विभाग के पास गई है, वित्त विभाग से उसको मंजूरी मिलने की इंतजार है, ऐसी कोई सूचना नहीं चल रही है। तो कहने का मतलब जो मुख्य परीक्षा है वो आपकी अगले साल होगी, लेकिन जो साथी इस मुख्य परीक्षा में 5 अंकों से, 10 अंकों से, 15 अंकों से, 20 अंकों से रहे हैं, वो अपनी तैयारी से हटे ना।
एक डेढ़ दो साल अगर आती है भर्ती तो अपनी तैयारी में लगे रहें। अगर आप रेगुलर लगे रहेंगे तो मुख्य परीक्षा आराम से आप निकाल सकते हैं दोस्तों, समझ गए। इसलिए तैयारी से किसी को नहीं हटना है, अपनी जो तैयारी है उसमें लगे रहना है। और मुख्य परीक्षा की बड़ी घोषणा, शायद ऐसा अनुमान है कि सरकार के द्वारा बड़ी भर्ती की घोषणा की जाएगी, लेकिन आपको भी पता है इतना समय नहीं है कि अब चुनाव से पहले ये भर्ती हो जाए, नहीं होगी। तो आप अपनी तैयारी में लगे रहे मुख्य परीक्षा वाले, और आपको बड़ी भर्ती 2024 के अंदर देखने को मिलेगी दोस्तों। कब? 2024 के अंदर, समझ गए। यहां से ये दो तो थी, हाँ, पात्रता की और मुख्य परीक्षा की आपको तैयारी कैसे करनी है आगे मैं बात करूंगा। एक छोटी भर्ती जिसका आप और इंतजार करते हैं उसकी भी मैं बात कर लेता हूं यहां पर, वो है आपकी संस्कृत डिपार्टमेंट की। देखिए संस्कृत विभाग, सच बात और सही बात बताऊं तो पिछले 10 महीने से हम इस भर्ती के बारे में सुन रहे हैं। पिछले 10 महीने से इस भर्ती के बारे में न्यूज़ सुनते हैं, वीडियोज देखते हैं, लेकिन ये बताइए कोई भर्ती जो आने वाली हो और 10-10 महीने उसका इंतजार कर ले, और पद कितने, पदों की मैं अगर बात करता हूं तो लगभग 2200 पद, तो इतना इंतजार करने के बाद ये भर्ती नहीं आ रही है, तो क्या आपको लग रहा है कि इस महीने में आ जाएगी? लग रहा है क्या? और अभी तक जो बोल रहे हैं ना लेवल प्रथम को वित्त विभाग से स्वीकृति मिल गई है, एकदम सही बात है, ले, लेकिन लेवल द्वितीय को कोई वित्त विभाग से स्वीकृति नहीं मिली अभी। तो स्वीकृति नहीं मिली है तो भी समय लगेगा, और तब तक क्या आ जाएगी आचार संहिता, उसके बाद घोषणा, विज्ञप्ति, नोटिफिकेशन, ये चीजें नहीं चलेगी दोस्तों। तो संस्कृत शिक्षा विभाग इस वाले अभ्यर्थी जिनके पास रीट पात्रता पास है वो रीट की तैयारी करते जाए, क्योंकि सेम सिलेबस यही रहने वाला है। संस्कृत भी शिक्षा विभाग 3rd grade भर्ती का और रीट मुख्य परीक्षा का समान एक ही सिलेबस रहेगा दोस्तों। समझ गए आप यहां से? ये थी मुख्य। अब चलिए देखिए, ये जो जानकारी थी वो आपके सामने मैंने रख दी है। अब हम सीधी बात करते हैं, वो बात करते हैं चाहे आप रीट पात्रता में हो, जो रीट पात्रता है और फ्रेशर है यानी पहली बार तैयारी में जुटे हैं, उनके लिए पात्रता के लिए बात करते हैं। तो आपके लिए यहाँ पर जो विषय चयन करना होगा उसमें पहले एक नंबर पे आएगी आपके मनोविज्ञान। मनोविज्ञान मनोविज्ञान की बात करते हैं, 30 क्वेश्चन आएंगे और 30 ही अंक रहेंगे, कोई नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहने वाली नहीं है। तो 30 में से 30 क्वेश्चन, समझ गए। 2 नंबर पे मैं अगर बात करता हूं तो आपको लैंग्वेज आएगी, भाषा। भाषा आपकी दो भाषा चॉइस करनी होगी आपको, जिसमें आप पहली भाषा अगर हिंदी लेते हैं, आपने पहली भाषा हिंदी ले ली तो हिंदी के 30 क्वेश्चन आएंगे और 30 ही अंक रहेंगे, समझ गए। दूसरी आप संस्कृत ले सकते हैं, इंग्लिश ले सकते हैं, कोई सी भी ले सकते हैं, लेकिन हिंदी नहीं ले सकते।
समझ गए? जैसे दूसरी आपने संस्कृत ले ली और लगभग राजस्थान में संस्कृत ही लेते हैं दूसरी लैंग्वेज में, इसके भी आपके 30 क्वेश्चन आएंगे और 30 अंक के रहेंगे। अब ये कहां से पढ़नी है वो आगे मैं बात करूंगा। तीन नंबर पर हमारा विषय रहेगा। अब विषय के अंदर देखिए, विषय की मैं बात करता हूं, जो साथी साइंस, साइंस से हैं या मैथ्स से हैं तो उनके लिए साइंस के 30 क्वेश्चन आएंगे और मैथ्स के 30 क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, समझ गए? जो साथी यहां पर किससे हैं, ये तो हो गया साइंस मैथ का सिलेबस, समझ गए? अब इसके अलावा जो साथी किससे हैं, किसी भी आपके हिंदी से हैं या एसएसटी से हैं या इंग्लिश से हैं, उनके लिए एसएसटी का पेपर आएगा और 60 क्वेश्चन आएंगे सीधे। देखिए साइंस मैथ वालों के 30 प्लस 30 60 है और एसएसटी के सीधे 60 क्वेश्चन आएंगे और 60 ही अंक के रहेंगे दोस्तों। तो देखिए यहां पर एक बार टोटलिंग कीजिए, साइंस के 30, मैथ्स के 30, संस्कृत के 30, हिंदी के 30 और मनोविज्ञान के 30, कुल कितने हो गए? 150 क्वेश्चन और 150 अंक के ये क्वेश्चन रहने वाले हैं दोस्तों, समझ गए? इसमें से अब आपको करना क्या है, अब देखिए मैं एक बार वापस लिखता हूं और फिर बताता हूं। देखिए सबसे पहले आपके मनोविज्ञान है। वैसे तो कंप्लीट नोट्स हमारे ऐप पर उपलब्ध है, Kuchaman Online Classes ऐप पर उपलब्ध है। बाकी नोट्स पहले परचेज मत कर लेना किसी भी कहीं से भी, आपको पहले क्लासें लेनी है और क्लासें जब तक हो आप यूट्यूब पर देखिए, यूट्यूब पर शायद मैंने कंप्लीट क्लासें करवा रखी है तो मेरे यूट्यूब पर आपको मिल जाएगी। दो नंबर पर अगर हम बात करते हैं हिंदी की, तीन नंबर पे बात करते हैं हम संस्कृत की, चार नंबर पे हम बात करते हैं जिसमें हमारा साइंस है, जिसमें हमारा मैथ्स है, जिसमें हमारा एसएसटी है, ये सभी मनोविज्ञान, हिंदी और संस्कृत, ये कंप्लीट के कंप्लीट क्लासें लास्ट जो रीट में हुई थी, क्योंकि इनमें ये नहीं है क्या समय के साथ परिवर्तन होता है, इनमें कुछ परिवर्तन नहीं होता। आपने 10 साल पहले पढ़ा था ना, वो ही आज ही है इसमें, चाहे मनोविज्ञान हो, चाहे हिंदी हो, चाहे संस्कृत हो, चाहे साइंस हो, चाहे मैथ्स हो, इनमें कुछ परिवर्तन नहीं होगा। एसएसटी को छोड़ देना, एसएसटी को छोड़ दोगे तो इनमें कुछ परिवर्तन नहीं होगा। तो इनकी क्लासेज, और देखिए संस्कृत और हिंदी 30 में से 28 प्लस अंक लाने वाली ट्रिक की क्लासें चैनल पर मौजूद है। प्लेलिस्ट में जाकर आप नीचे जाएंगे प्लेलिस्ट में तो संस्कृत के ट्रिक की क्लासेज मिलेगी आपको, जिन पर आप देखोगे ना एक वीडियो तो आपको लग जाएगा कि रियल में हम 30 में से 28 अंक लेकर आएंगे दोस्तों। तो ये क्लासें अटेंड कर सकते हो। बाकी आप जहां से पढ़ना चाहते हैं, जहां से ऑनलाइन करना चाहते हैं, वहां से आप क्लासें ले सकते हो, मैं मेरा नहीं बोल रहा हूं। साइंस, मैथ्स और एसएसटी ये आपने पढ़ रखी है और इन पर फोकस आपको अधिक से अधिक फोकस रखना है, क्योंकि साइंस और मैथ ये मुख्य रहती है। तीस तीस यानी साठ क्वेश्चन इनके और साठ ही इसके आएंगे दोनों के लिए। तो जो भी विद्यार्थी है साइंस मैथ वाले साठ क्वेश्चन है, ये भी साठ है। बाकी मनोविज्ञान है जिसकी नई तैयारी आपको करनी, हिंदी आपने पढ़ रखी है, संस्कृत आपने दसवीं तक पढ़ रखी है, टेंथ क्लास तक, साइंस आपने टेंथ तक पढ़ रखी है। अगर आपने साइंस आगे ले ली है तो साइंस आपके अभी भी चल रही है, मैथ्स आपके अभी भी चल रही है, एसएसटी आपके ट्वेल्थ तक थी और अभी भी चल रही है। लेकिन एक मनोविज्ञान है और मनोविज्ञान के अंदर आपको खुद को एक शिक्षक, खुद को एक मनोवैज्ञानिक मानकर ही पढ़ना होगा, परिभाषाओं पर ध्यान देना होगा, उनको लिखकर अपने सामने लगाना होगा, तब जाकर वो आपको याद होगी दोस्तों। समझ गए? यह चीज़ थी, कोई दिक्कत नहीं है। जब आप बोल दोगे, नीचे कमेंट कर दोगे तो हम क्लासेस शुरू कर देंगे, चाहे शिक्षा मनोविज्ञान हो, चाहे हिंदी हो, चाहे संस्कृत हो। अब बात कर लेते हैं थोड़ी मुख्य परीक्षा की। देखिए, मुख्य परीक्षा कोई विस्तृत सिलेबस नहीं है आपका, जिसके अंदर दो चीज़ें आपको पढ़नी है। एक है राजस्थान जीके, जो सबसे पहले बता देता हूँ, पचास जिलों के अनुसार पढ़ना शुरू कर दीजिए। पचास जिलों के अनुसार आपको पढ़ना है और पचास जिलों के अनुसार आप कैसे पढ़ें तो उसके लिए जिला दर्शन सबसे पहले आपको करना होगा। जिला दर्शन की लगभग पंद्रह क्लास हमारे चैनल पर हो चुकी है, जो नए जिले बने उनकी, और पचास के पचास जिला दर्शन की क्लासें होगी यहाँ पर। तो पचास जिला दर्शन है वो आपको प्रतिदिन क्लास आती है, उसको अटेंड करते जाइए, लिखते जाइए। जैसे ही होगी फिर हम पूर्णतः सिलेबस शुरू कर देंगे। दूसरी बात है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट आपने पढ़ रखा है और पढ़ रहे हैं, पहले भी आपने पढ़ रखा है मुख्य परीक्षा के लिए और अब भी पढ़ रहे हैं, तो उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। साइंस मैथ वाले कोई दिक्कत नहीं, हिंदी वालों कोई दिक्कत नहीं, इंग्लिश वालों कोई दिक्कत नहीं, संस्कृत वालों आपके भी कोई दिक्कत नहीं। एसएसटी वालों के लिए थोड़ा सा दिक्कत है कि एसएसटी के अंदर राजस्थान जीके है, इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनेंगे वो क्या बनेंगे, नए जिलों के अकॉर्डिंग बनेंगे और करंट भी उसमें सम्मिलित रहेगा दोस्तों। समझ गए? तो जो पुराना सिलेबस आपके पास नोट्स है उनको पढ़ते जाइए, नए का इंतजार ना करें। नए का सिर्फ आप वही इंतजार है कि चाहे कोचिंग वाले हो, चाहे यूट्यूबर्स हो, चाहे ऑनलाइन क्लासेज वाले हो, सभी आपसे यही बोलेंगे कि नया कोर्स लॉन्च कर दिया गया आप कोर्स, जबकि नोट्स वही काम में आने वाले और उनको ही पढ़ते रहिए दोस्तों। तो ये जानकारी कैसी लगी एक बार कमेंट करके बताइए जरूर। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट है तो नीचे इंस्टाग्राम बताया गया है, इंस्टाग्राम पर जाकर आप मैसेज कर सकते हैं। आप सभी साथियों को बड़ा बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।